नमस्कार दोस्तों, UPSC की preparation में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है newspaper रीडिंग। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे मन में थे जब मैंने UPSC की preparation शुरू की थी। कौन सा newspaper पढ़ना चाहिए, क्या सफिशिएंट होगा, और खासतौर से newspaper बिल्कुल समझ में भी नहीं आता था। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं the Hindu is sufficient. आप newspaper में the Hindu पढ़ें, साथ में एक मंथली current affairs की मैगजीन पढ़ें, ये दो सोर्सेज आपके सफिशिएंट है। फिर मैं आपको बताता हूं कि मुझे क्या प्रॉब्लम आती थी the Hindu पढ़ने में। सबसे पहली चीज थी उसकी इंग्लिश, और इंग्लिश सिर्फ टफ नहीं होती थी, साथ में एडिटोरियल में जो इंग्लिश लिखी होती वो काफी घुमा करके लिखते थे वो, तो उस चीज को समझना भी मुश्किल है। इसके अलावा बैकग्राउंड अगर आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं कि आर्टिकल 16 मान लीजिए मेंशन किया हुआ है और आपको ये पता ही नहीं कि आर्टिकल 16 है क्या, तो आप उस आर्टिकल को नहीं समझ पाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा एक बहुत बड़ा मिथ है जो लोगों ने फैला रखा है कि newspaper आपको 45 मिनट्स में खत्म कर देना चाहिए। मैं आपको लिख करके अभी गारंटी दे दे रहा हूं कि अगर आप इनिशियल स्टेज में हैं तो आप 45 मिनट्स में क्या, आप डेढ़ घंटे में newspaper खत्म नहीं कर सकते। तो इस चीज से घबराइए मत कि newspaper आपका 45 मिनट्स में खत्म होना चाहिए। प्लीज इस चीज को आप ध्यान रखिए। शुरू में आपको 3 घंटे 4 घंटे भी लग सकते हैं, उसके संग परसिस्ट करिए। धीरे धीरे एक महीने के बाद, डेढ़ महीने के बाद आपका ये टाइम रिड्यूस होने लगेगा। आपको 4 घंटे से 3 घंटे, 3 से 2, 2 से 1, फिर 45 मिनट्स, और मे बी आप इतने एफिशिएंट हो जाएं कि आपको 30 मिनट्स ही लगे। तो पेशेंस आप रखिए। एज पर कि मुझे क्या दिक्कत आती थी वो ये थी कि इंग्लिश को मैंने कैसे इस चीज को ठीक किया। मैं अपना मोबाइल अपने साथ रखता था, अगर कोई वर्ड मुझे नहीं समझ में आता था तो मैं उसका डिक्शनरी मीनिंग देख लेता था। अगर कोई बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है, जैसे आर्टिकल 16 का एग्जांपल मैंने दिया, तो मैं क्या करता था, गूगल सर्च पे गया और सिंपल सिर्फ विकीपीडिया पे उसके बारे में देख लिया। बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं गया क्योंकि मुझे बेसिकली, अ, एडिटोरियल के अंदर जाना है, मुझे बहुत ज्यादा डेप्थ में नॉलेज नहीं चाहिए। ठीक है दोस्तों, तीसरा सवाल कि हमें क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है एक बहुत बड़े newspaper में, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो इस चीज को आज मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा कि क्या चीज इंपॉर्टेंट है, क्या चीज नहीं इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से आपको अपना अप्रोच रखना है। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं हम newspaper रीडिंग के साथ, आज के newspaper के साथ। देखिए दोस्तों, ये आज का newspaper है, मई 21 का, मैंने हाईलाइट कर रखा है। मैं इस newspaper को दो पार्ट में डिवाइड करूंगा, एक है न्यूज और दूसरा है एडिटोरियल्स। ठीक है, हम एडिटोरियल्स या न्यूज में डिटेल में नहीं जाने वाले, हम बस ये देखने वाले हैं कि हमको newspaper को किस तरीके से पढ़ना चाहिए, किस तरह का हमारा अप्रोच होना चाहिए। तो पहले मैं न्यूज़ के बारे में डिस्कस करता हूँ कि आपको न्यूज़ कौन-कौन सी पढ़नी चाहिए। तो 3-4 क्राइटेरिया हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं। पहली चीज़, आपको पर्सन स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं पढ़नी। ठीक है, पर्सन स्पेसिफिक आपको UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़नी। ठीक है, दूसरी आपको क्या अवॉइड करना है, लोकल न्यूज़। मान लीजिए कोई दिल्ली की लोकल न्यूज़ है, ठीक है, जिसका इम्प्लीकेशन इंडिया पे नहीं है, तो आप उस लोकल न्यूज़ को skip कर सकते हैं। जैसे बुरारी में कोई नया कोविड केयर सेंटर खुल गया, इस टाइप की न्यूज़ को आप अवॉइड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा रिपीटेटिव न्यूज़ को भी आप अवॉइड कर सकते हैं। जैसे कोविड नाइन्टीन की बहुत सारी न्यूज़ हर रोज़ आती है, तो आपने एक बार पढ़ लिया तो अब बार बार उसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आप उसको भी skip कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर आपको ये देखना है कि UPSC जब भी, भी आप कोई न्यूज़ पढ़ें तो आप ये देखें कि क्या UPSC में इस पर क्वेश्चन बन सकता है। तो ये जानने के लिए आपको कुछ दो तीन साल के UPSC के जीएस वन के पेपर्स को देखना होगा। जब आप उसको दो तीन बार देख लेंगे तो आप न्यूज़ के साथ उसको रिलेट कर पाएंगे, इस न्यूज़ में क्या क्वेश्चन बन सकता है UPSC का। अगर बन सकता है तो आप न्यूज़ को पढ़ें, नहीं तो ना पढ़ें। तीसरा जो इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है वो ये है कि आपको अगर कोई इंटरेस्टिंग चीज़ या इंटरेस्टिंग कीवर्ड दिखाई दे रहा है, आप उस न्यूज़ को बिल्कुल भी skip ना करें, आप उसको ज़रूर पढ़ें। तो स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमने इस दो तीन पेज में आपको न्यूज़ के पढ़ के सुनाऊंगा, उसके बाद हम एडिटोरियल पे बात करेंगे। पहला है aerosols can travel up to ten metres, ventilation is the key. क्या कह रहा है ये कि वेंटिलेशन की है, वेंटिलेशन होना चाहिए घरों में, ये सबको अभी पता है क्योंकि कोविड नाइन्टीन क्या है, एयरबॉर्न वायरस है। ठीक है, तो ये न्यूज़ रिपीटेटिव है, आप छोड़ सकते हैं। बगल वाली न्यूज़ देखिए, डिक्लेयर मुकोरमाइकोसिस एंड एपिडेमिक। ये न्यूज़ मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये सेंटर स्टेट्स को बोल रहा है कि आप डिक्लेयर करिए एपिडेमिक। ठीक है, अब इस डिक्लेरेशन से क्या फायदा होने वाला है? अगर हम नहीं डिक्लेयर करते तो क्या चला जाएगा हमारा? अगर डिक्लेयर कर रहे हैं एपिडेमिक तो कोई फायदा मिल रहा है, कोई लॉ कोई इस पर अप्लाई हो रहा है, तो हमको ये न्यूज़ पढ़नी चाहिए। ठीक है, ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं हम। अब देखिए नीचे वाली न्यूज़, 23 मोर बॉडीज रिकवर्ड, तो फिर से मरने की खबर है लोगों की। ठीक है, तो इसमें UPSC क्या क्वेश्चन पूछ लेगा, how many people were killed, ये कभी क्वेश्चन नहीं आएगा, तो आप इस न्यूज़ को skip कर सकते हैं। उसके बगल में देखिए, CM humiliated at Modi's meet Mamata, इस पे भी कोई UPSC का क्वेश्चन नहीं बन सकता कि भाई किसने किसको ह्यूमिलिएट किया या कहाँ ह्यूमिलिएट किया, ये कोई क्वेश्चन तो बन नहीं सकता, तो इसको आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं लेफ्ट में, Delhi high court ask hospital to install oxygen plants. कब से ये न्यूज़ चल रही है, अगेन रिपीटेटिव, ऑक्सीजन प्लांट के बारे में बहुत दिनों से न्यूज़ चल रही है, you can skip this. उसके बगल में Stalin urges president to release Rajiv Gandhi convicts. अब देखिए ये एकदम फ्रेश न्यूज़ है, इससे पहले ये शायद न्यूज़ दो साल पहले आई थी। ठीक है, तो इसलिए इस न्यूज़ पे हमें ध्यान देना ज़रूरी है। और क्या है न्यूज़ ये कि ये स्टालिन जो है तमिलनाडु के सीएम है, ये प्रेसिडेंट को बोल रहे हैं कि आप राजीव गांधी केस में जो कन्विक्ट्स थे उनको रिलीज कर दीजिए। किस ग्राउंड पे बोल रहे हैं, प्रेसिडेंट की क्या पावर है, ठीक है, जुडिशरी का इनसे क्या रिलेशनशिप है, ये सारी चीज़ें आपको इस आर्टिकल में मिल सकती हैं, इसलिए आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपको पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट आप देखिए, government extends e IT filing deadline. तो ये तो हमेशा ही होता रहता है, IT ई फाइलिंग की डेट्स बढ़ती रहती है कोविड के वजह से, तो ये कोई बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है।
आगे देखते हैं, doctors felled by virus they fight for their parents patients. तो ये हमको पता है कि भाई पेशेंट से डॉक्टर्स को भी कोविड नाइन्टीन हो जाता है और उनकी भी डेथ हो जाती है, तो ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो we can skip these news. बगल में eminent sculptor two sons succumb to COVID nineteen span of twelve days. अगर मैंने आपसे कहा कि एमिनेंट स्कल्पचर हो चाहे कोई भी हो, अगर पर्सन स्पेसिफिक न्यूज है you can very well skip, ठीक है, you can very well skip, आप इसको छोड़ दीजिए। अब हम देखते हैं, ये तो फ्रंट न्यूज़ की बात हो गई। अब ये हम देखते हैं लोकल newspaper, लोकल न्यूज़, ठीक है। इसमें हमको एक बार हल्की सी नजर मारनी है कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट है। Fire breaks out not important, ठीक है, होता रहता है ये। Burari Covid care centre again local news. Capital records highest ever twenty four hour rainfall, again local news, you can skip this. Left में देखिए, ensure opening of FCRA account within ten days of approval, ठीक है। तो हाई कोर्ट ने ये बात बोली, जब भी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कोई बात बोलता है आपको ध्यान रखना है कि उस न्यूज़ में थोड़े से चौकन्ने हो जाना है, आपको ये देखना है कि कहीं ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट तो नहीं है। तो यहाँ आप देखिए कि ये लोकल न्यूज़ एग्जैक्टली नहीं है क्योंकि एफ सी आर ए अकाउंट के बारे में बोल रहा है। अगर आपको एफ सी आर ए अकाउंट के बारे में अच्छी नॉलेज है तो you can skip this news, और अगर आपको एफ सी आर ए अकाउंट के बारे में नहीं नॉलेज है तो आपको ये न्यूज़ थोड़ा सा पढ़ना चाहिए कि क्या है, ठीक है दोस्तों। और इस न्यूज़ में मैं आपको बता दूं कैसे समझना है आपको, इसमें इस न्यूज़ में क्या बोल रहा है high court, that is not important, that is not important. Important part is what is F C R A, what is F C R A. तो ये आप कैसे सर्च करेंगे, आप जाएंगे गूगल पे और वहां सिंपली आप एफ सी आर ए को सर्च करेंगे, ठीक है। विकीपीडिया का लिंक आएगा, मैं आपको करके दिखाता हूं। यहां पर हम गए, देखिए यहां पर हम एफ सी आर ए डालेंगे, एफ सी आर ए, ठीक है। उसके बाद विकी, जैसे हमने डाला, यहाँ पर ये पहला लिंक आ गया, आपने इसको लिंक को ओपन कर दिया। तो आप इसके बारे में, एफ सी आर ए के बारे में यहाँ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आप चाहें तो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं, लेकिन अभी क्योंकि हम newspaper पे हैं तो हमें सिर्फ और सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो आप यहाँ एफ सी आर ए पढ़ लें और आगे बढ़ जाएं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप देखिए राइट हैंड साइड में डी एम आर सी की न्यूज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लोकल है। फाइव डेज कालरा लोकल है, डी यू एग्जाम लोकल है। नीचे चलते हैं, वुमेन डॉटर एंड लवर बहुत ही ज़्यादा लोकल है। उसके बाद हम देखते हैं एच सी हाई कोर्ट, जहाँ भी हाई कोर्ट आता है वहाँ फिर से इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैंने आपको अभी बताया था। तो इसमें आप देखिए क्या कह रहा है कि वुमेन ने कुछ अबॉर्शन पे प्ली किया हुआ है, जिसके आ, तो हाई कोर्ट ने इसमें एम्स में बोर्ड बनाया हुआ है वुमेन का प्ली सुनने के लिए। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अबॉर्शन लॉज क्या होते हैं, वुमेन की प्ली क्या है, अगर अबॉर्शन लॉ से हट करके है तो वो क्या है, और हाई कोर्ट का इसमें क्या स्टैंड है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन सकती है, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं सीधे एडिटोरियल पे।
ये रहा आपका एडिटोरियल। एडिटोरियल पढ़ने से पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें क्राइटेरिया बता दे रहा हूँ। पहली चीज़ तो क्या है कि आप एडिटोरियल की हेडिंग और ये जो सिंपल वाली हेडिंग है ये ज़रूर आप पढ़ें, ठीक है। इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि ये आर्टिकल किसके बारे में है। इसके बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, इन दो हेडिंग से पढ़ने के बाद आपको डिटेल में यहाँ पढ़ना शुरू नहीं कर देना, नहीं तो आपका बहुत सारा टाइम खराब हो जाएगा। आपको ये जो सब हेडिंग्स दिख रही हैं इसके अंदर जाना है, ये जो सब हेडिंग्स हैं, ठीक है दोस्तों। इन सब हेडिंग्स में जब आप जाएंगे तो आपको ये थोड़ा सा और आइडिया लग जाएगा ये आर्टिकल किसके बारे में है। उसके बाद आपको क्या करना है, जब आपने ये सब हेडिंग्स पढ़ ली उसके बाद एक बार ये जो सिंपल टेक्स्ट है इसमें आप देखें कहीं कोई मैथमेटिकल कोई चीज़ तो नहीं लिखी, कोई परसेंटेज या फिगर तो नहीं लिखा। अगर आपको ऐसा नहीं दिख रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा जैसे 18 टू 44 दिख रहा है या 2014, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट तो कोई चीज़ है नहीं। तो अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं दिख रही हैं तो साथ में जब आपने ये आर्टिकल का फ्रंट पढ़ा था, क्या है ये, the gear shift to pull India back from tipping point, अभी भी हमको समझ में नहीं आया क्या कह रहा है। फिर हम सेकंड वाला पढ़ेंगे, the ruling dispensation will need dexterity in handling the pandemic and managing the shifting democratic scenario. तो अगर आपको वर्ड्स का मीनिंग नहीं पता तो आप डिक्शनरी में जाकर के इस सारे मीनिंग्स को देख सकते हैं उसी टाइम पे, ठीक है। मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि रूलिंग डिस्पेंसेशन मतलब जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है तो बहुत ज़्यादा स्किलफुल होना पड़ेगा पैंडेमिक को हैंडल करने के लिए और डेमोक्रेटिक सिनेरियो जो शिफ्टिंग डेमोक्रेटिक सिनेरियो है उसको मैनेज करने के लिए, ठीक है। तो ये एक ओपिनियन बेस्ड आर्टिकल लग रहा है, इसमें बहुत कुछ सब्सटेंस मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। मैं सब हेडिंग्स भी देख रहा हूँ तो मुझे बहुत कुछ अच्छा नहीं दिखाई दे रहा। मैं मैथमेटिकल कोई फिगर देख रहा हूँ तो वो भी मुझे नहीं दिखाई दे रहा, कोई चीज़ बोल्ड में भी मुझे नहीं दिखाई दे रही। तो मुझे लगता है कि आर्टिकल रिपीटेटिव है और सिर्फ ओपिनियन बेस्ड है, तो I will skip this article. Left वाला आर्टिकल आप देखिए, लेफ्ट वाला article, the centre has a duty not to bypass political leadership in dealing with states. तो क्या कह रहा है, ये कुछ इंटरेस्टिंग लग रहा है कि सेंटर ने भाई कब स्टेट को बाईपास कर दिया। तो हम जब न्यूज़ अंदर की तरफ थोड़ा सा देखते हैं तो हमको पता लगता है कि श्री नरेंद्र मोदी ने दो वर्चुअल मीटिंग हेल्ड की है सीधा डीएम्स के साथ। तो ये एक गलत चीज़ है, क्योंकि डीएम क्या है, स्टेट के अंडर में आता है। इनको सबसे पहले चीफ सेक्रेटरी को कॉल करना चाहिए, चीफ सेक्रेटरी आगे डीएम से बात करेगा। तो यहाँ पर ये न्यूज़ जो है कुछ इंपॉर्टेंट सी लगती है, तो मैं इस न्यूज़ को पढ़ लूंगा, ठीक है दोस्तों। इस तरह से हम डिसाइड करते हैं कौन सी न्यूज़ पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी। अब हम देखते हैं बैलेंसिंग एक्ट, कुछ इंटरेस्टिंग लग रहा है। India should oppose indiscriminate attacks on Israel and disproportionate bombing on Gaza. तो अगर हमको इसराइल और गाजा की स्टोरी और साथ में इंडिया का स्टैंड पता है तो हम इस न्यूज़ को skip कर सकते हैं। अगर हमको ये सारी चीज़ें नहीं पता हैं तो हमको ये आर्टिकल पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये इंडिया की इंटरनेशनल पॉलिसी के बारे में है, ठीक है दोस्तों। तो अगर हमें नॉलेज है तो हम skip कर दें, अगर नहीं है तो हमको इसको पढ़ना चाहिए।
बगल में चलते हैं, the fault line of poor health infrastructure, ये क्या है? ठीक है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में अभी कोविड नाइन्टीन के टाइम्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो हम इसमें देखते हैं, ठीक है, कुछ लग रहा है कि कुछ सब्सटेंस हो सकता है, फिर हम हेडिंग्स देखते हैं, inter state variation, stagnant expenditure, थोड़ा इंटरेस्ट आ रहा है कि हाँ these articles are important, government's critical role, ये पॉलिसी ब्रीफ। उसके बाद हम देखते हैं इसमें मैथमेटिक्स भी बहुत सारी है, देखिए 241, 58, ऑल these things, ठीक है। तो ये कुछ आर्टिकल सब्सटेंशियल लग रहा है, तो मैं ये इस आर्टिकल को पढ़ूंगा, ठीक है दोस्तों। अब एक नेक्स्ट और ले लेते हैं, लास्ट है, can the economy survive the second Covid wave. अब देखिए ये सुनने में तो बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है कि इकोनॉमी सर्वाइव कर सकती कि नहीं, लेकिन हमको सबको पता है कि फर्स्ट कोविड नाइन्टीन वेव के टाइम में इकोनॉमी डाउन हुई थी और अभी भी उसका इफेक्ट थोड़ा सा देखने को मिल रहा है। इसमें कोई बहुत अच्छी, कोई बहुत बड़ी न्यूज़ नहीं है हमें पढ़ने के लिए। I can easily skip this, ठीक है, मैं इसको skip कर दूंगा। आगे चलते हैं। ये सारा जो newspaper है ये वही चीज़ें हैं कि आपको उसी अप्रोच से पढ़ना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों, कुछ नया नहीं है। अब इसमें हम आते हैं, जैसे वर्ल्ड की न्यूज़ है, एक एग्जांपल मैं और आपको देता हूँ। Sri Lanka parliament passes bill on China backed port city. अब चाइना और इंडिया का हमेशा छत्तीस का आंकड़ा रहता है, तो चाइना से कोई भी रिलेटेड न्यूज़ है, ठीक है, तो हमें पढ़ने की जरूरत है। श्रीलंका ने श्रीलंका पार्लियामेंट ने चाइना बैक्ड पोर्ट सिटी पे कोई बिल पास किया, तो हमको ये पढ़ना चाहिए कि ऐसा क्या है, ऐसा तो नहीं श्रीलंका चाइना की तरफ झुक रहा हो, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड की अगर न्यूज़ देखें, Israel unleashes air strikes across Gaza, तो ये बार बार हो रहा है, वो बार बार एयर स्ट्राइक कर रहे हैं, इसमें कोई नई न्यूज़ नहीं है, ये सिर्फ मजे लेने के लिए है, तो हमें मज़ा नहीं लेना, हमें UPSC क्वालिफाई करना है, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा आज का newspaper का। मैंने आपको दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, न्यूज़ और एडिटोरियल, दोनों के बारे में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आपको अप्रोच करना है। न्यूज़ के बारे में डिस्कस नहीं किया, लेकिन अप्रोच के बारे में डिस्कस किया। साथ में मैं आपसे ये बोलना चाहता हूँ कि आपको नोट्स कैसे बनाने चाहिए। तो नोट्स बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए कि एक आप कॉपी लीजिए, ठीक है, जिसमें कई सारे पार्टीशन हो। ऐसी कॉपीज आती हैं जैसे रेड कलर का एक पार्टीशन होता है, ब्लू कलर का, ठीक है, ग्रीन कलर का, और आप इसको डिवाइड कर लें economy, polity, science and tech, ठीक है, और अदर सेक्शंस में, ठीक है। अब मैं आपको इसलिए ये बोल रहा हूँ क्योंकि क्या होता है कि मेंस के टाइम में भी आपकी ये कॉपी काम आती है। अगर आप पॉलिटी इकोनॉमी को मिक्स कर देंगे तो लास्ट में जब एग्जाम देने जाएंगे तो जी एस टू आता है पॉलिटी में, ठीक है, जी एस टू में पॉलिटी आता है और जी एस थ्री में इकोनॉमी आता है। तो अगर मिक्स होगा तो आप उस चीज़ को डिफरेंशिएट उस समय नहीं कर पाएंगे, उस समय टाइम नहीं होता, ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है। तो पहले ही आप डिफरेंशिएट करके रखें। दूसरी चीज़ आप क्या करें कि इस इकोनॉमी के अंदर अगर हम गए, मान लीजिए इसके पचास पेज हैं, ठीक है, तो आप एक पेज पे मान लीजिए आपने कोई न्यूज़ नोट की, तो उसके बाद दो या सिर्फ तीन पेज आप खाली छोड़ें, ताकि अगर उस न्यूज़ में कोई अपडेट आता है तो आप इन दो से तीन पेज में उसको नोट डाउन कर सकें, ठीक है दोस्तों। लास्ट लेक्चर लेक्चर खत्म होने से पहले लास्ट बात मैं आपको बोलना चाहता हूं कि इतना करने के बावजूद हो सकता है कि आपकी कोई न्यूज़ छूट जाए, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको शुरू में लेक्चर के बताया था कि आप इस केस में ये कर सकते हैं कि आप एक मंथली current affairs की मंथली current affairs की न्यूज़ को ज़रूर फॉलो करें, ठीक है, किसी भी इंस्टीट्यूट का। तो वो अगर मान लीजिए आपसे कोई चीज़ छूट जाती है यहाँ पर, तो आप वहाँ पर इस चीज़ को कवर कर सकते हैं, तो कोई भी आपको परेशानी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, मुझे लगता है कि मैंने आज आपको काफ़ी ढंग से बताया है कि कैसे करना है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई करने। Thank you so much.